नमस्कार बंधु, आप सब लोगों का आपके favourite YouTube channel M P campus में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे समरूपता यानी Similarty. Similarty से प्रत्येक एग्जाम में, चाहे वो एसएससी सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, एमटीएस हो, सीपीओ हो, दिल्ली पुलिस हो, एक ना एक क्वेश्चन अवश्य आ जाता है। अगर हम सीजीएल मेंस की बात करें तो कम से कम दो तीन क्वेश्चन Similarty पर आधारित आ जाते हैं। तो उन क्वेश्चन को किस तरीके से हम सॉल्व करेंगे, तो आइए आज स्टार्ट करते हैं। ये तो एकदम बेसिक जानकारी है और इसका सेकंड वीडियो कल आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो इस वीडियो को अंत तक देखें और देखते हैं क्या है सम, समरूपता, और इसका समरूपता जो है वो आपके क्लास टेंथ का टॉपिक। तो स्टार्ट करते हैं और बड़े आसानी से समझाएंगे। आप वीडियो को पूरा देखना और कॉपी पेन लेकर बैठना, नोट अवश्य करना है, ठीक है। देखते हैं पहले समरूपता। तो समरूपता के लिए दो त्रिभुज होंगे। जैसे मान लिया कि त्रिभुज ये हमने बना लिया A B C and P Q R, ये हमने लिया त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर। तो कुछ समरूपता की पहचान होती है, उनसे समरूपता निकालते हैं। जैसे कुछ प्रॉपर्टी होती है जिसे कहा जाता है A A A, angle angle angle, यानी कोण कोण कोण। दूसरा आ जाता है साइड साइड साइड, भुजा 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 समरूपता। और ये कहा जाता है साइड एंगल साइड समरूपता, भुजा कोण भुजा समरूपता। इन प्रॉपर्टी के माध्यम से देखेंगे। वैसे तो आप डिटेल देखो तो क्लास टेंथ का है टॉपिक, लेकिन हम इसी तरीके से इसको समझते हैं। तो पहले नंबर देखते हैं कि कोण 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 समरूपता क्या होती है, एंगल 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 Similarty क्या होती है। तो देखो इसकी कुछ प्रॉपर्टी है कि अगर एंगल ए एंगल पी के इक्वल हो गया, एंगल बी एंगल क्यू के इक्वल हो गया और एंगल सी एंगल आर के इक्वल हो गया, तो हम कह देंगे कि दोनों <clears throat> त्रिभुज समरूप होंगे। यानी triangle A B C similar triangle P Q R. बस ध्यान रखना संगत कोण होना चाहिए, ए के संगत पी, बी के संगत क्यू, सी के संगत आर। अब देखते हैं बच्चे, अगर ये समरूप हो गए, अगर ये समरूप हो गए तो इसका मतलब क्या हो जाएगा। अब इनका रेशियो निकालेंगे, A B upon P Q, B C upon Q R, and C A upon में आर पी, ये इसकी प्रॉपर्टी होती है। और अगर समरूप होते हैं, देखो समरूपता और सर्वांग समता में थोड़ा डिफरेंस है। समरूपता और सर्वांग समता दोनों में कोण बराबर होंगे, संगत कोण बराबर होंगे, लेकिन समरूपता में भुजाएं भी बराबर होंगी और सम सर्वांग समता में और सॉरी समरूपता में भुजाओं का अनुपात बराबर होगा। तो देखो भुजाओं का अनुपात कैसा आ गया आपका, बराबर आ गया। यानी आप ध्यान रखना कि अगर तीनों कोण बराबर और तीन कोण की जगह अगर हम आ जाएं किन्हीं दो त्रिभुजों के दो कोण संगत कोण बराबर हैं तो त्रिभुज कैसे हो जाएंगे, समरूप। क्यों? अगर दो कोण बराबर हो गए तो तीसरा अपने आप बराबर हो जाएगा। इसे कहते हैं कोण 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 समरूपता। ठीक है, दूसरा देखते हैं, दूसरी समरूपता की प्रॉपर्टी है साइड साइड साइड। अगर दो त्रिभुज कोई है, नाम ले लिया A B C, A B C और त्रिभुज पी क्यू आर, इसमें ये वाली भुजा इस भुजा के इक्वल है, ये भुजा इस भुजा के इक्वल है और ये भी ये साइड इस साइड के इक्वल है। तीनों भुजाएं अगर बराबर है, अगर एस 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 तीनों भुजाएं अगर बराबर है, कहने का मतलब अगर लिखना चाहें कि ए बी इक्वल आपका क्या हो जाएगा पी क्यू, दूसरा B C equal Q R and तीसरा हो जाएगा C A equal R P. अगर इस तरह आ जाएगा तो हम कह देंगे त्रिभुज कैसे हो जाएंगे, समरूप होंगे, समरूप होंगे। अगर ये समरूपता की प्रॉपर्टी है, अब तुम्हारा आ जाएगा ए बी बटे पी क्यू, बी सी बटे Q R and C A बटे आर पी। प्रॉपर्टी आपकी सर्वांग समता की भी है। सर्वांग समता की अगर तीनों भुजाएं बराबर होगी तो अपने आप सर्वांगसम भी हो जाएगा, और यहाँ पर तीनों भुजाएं अगर बराबर होगी तो समरूप भी हो जाएगा। ठीक है, ये थी दूसरी प्रॉपर्टी। और तीसरी प्रॉपर्टी को देखते हैं, side angle side, side angle side, भुजा कोण भुजा समरूपता। देखो ये वाली जो प्रॉपर्टी है ना, ये वाली प्रॉपर्टी आपकी सर्वांग समता की भी है और ये समरूपता की है। अंतर क्या है वो भी आपको बता रहे। पी क्यू आर कहा जाएगा अगर मान लो इसकी ये भुजा, इसकी ये भुजा और ये वाला कोण और ये वाला कोण और ये भुजा ये भुजा आपस में कैसे हो जाएंगे, सर्वांगसम हो जाएंगे, आपस में बराबर हो गए तो हम कह देंगे ये कैसे हो जाएंगे, सम-, सर्वांग समता। लेकिन समरूपता में क्या करेंगे, समरूपता में होगा कि त्रिभुज ए बी सी samroop tribhuj P Q R equal to, नहीं चल लो, चल तो रहो यार सही, जल्दबाजी करें, तीसरी प्रॉपर्टी है आपकी साइड एंगल साइड। ये देखो, ये त्रिभुज है त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ले लिया एक पी क्यू आर, ये लिया त्रिभुज ए बी सी एंड त्रिभुज पी क्यू आर। इसमें कहा है कि अगर दो त्रिभुजों में संगत भुजाएं बराबर हैं, माना कि ये साइड और ये साइड इक्वल है और ये साइड ये साइड इक्वल है और उन भुजाओं के बीच का कोण बराबर है, माना कि ये अल्फा है और ये भी अल्फा है, तो हम कह देंगे ये दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, समरूप होंगे, यानी त्रिभुज ए बी सी samroop tribhuj पी क्यू आर। अच्छा, ये प्रॉपर्टी सर्वांग समता की भी है, तो सर्वांगसम भी होंगे और समरूप होंगे। बस अंतर क्या हो जाएगा, जब ये समरूप हो जाएंगे तो इनके भुजाओं का अनुपात बराबर होना चाहिए। कहने का मतलब ऐसा होना चाहिए कि A B upon P Q बराबर ए सी अपॉन पी आर, ये दिया गया है और बीच का कोण बराबर दिया गया है, तो हम कह देंगे दिए गए त्रिभुज कैसे हो जाएंगे, समरूप होंगे। तो ये थी कुछ छोटी-छोटी प्रॉपर्टीज़, इन्हीं के बेस पर आज का आपका लेक्चर है। और इसी में एक छोटी सी प्रमेय और पढ़ते हैं जिसे कहेंगे थेल्स प्रमेय। पूरा डिटेल नहीं करेंगे, आराम से आप समझते हैं। तो देखो ए बी सी कहा है कि थेल्स प्रमेय, इनका नाम है थेल्स प्रमेय, क्लास टेंथ का टॉपिक है थेल्स प्रमेय। देखो थेल्स प्रमेय में क्या कहा गया, उसको हम समरूपता में लगाते हैं। थेल्स प्रमेय में ये कहा जाता है कि अगर कोई त्रिभुज ए बी सी है और त्रिभुज ए बी सी में भुजा बी सी के समांतर कोई रेखा खींची गई और जो ए बी तथा ए सी को किन्हीं दो पॉइंट डी और ई पर प्रतिच्छेद करती है, तो वो ये कहता है, तो थेल्स प्रमेय बताती है आपको कि ए डी बटे डी बी इक्वल टू क्या होगा, ए ई बटे ए सी होगा। ठीक है, इस चीज़ को आपको लर्न करना है, ये थेल्स प्रमेय में लगेगी। अब देखो हम लोग देखते हैं कैसे इसको, इसके अलावा हम देखते हैं, देखो थोड़ा समझाते हैं कि अगर किसी त्रिभुज में बीसी के समांतर कोई रेखा खींची गई, इसको भूल जाओ कि आप है ही नहीं। अगर बीसी के समांतर ये दोनों समांतर रेखाएं हैं, समांतर रेखाएं हैं, तो ये कोण अल्फा अगर होगा तो ये भी कोण अल्फा होगा, होगा भैया, संगत कोण है, करस्पॉन्डिंग एंगल है। ऐसे ये वाला कोण बीटा अगर है तो ये वाला भी कोण कैसा होगा, बीटा। ये भी कैसे हो जाएंगे, करस्पॉन्डिंग एंगल, मतलब संगत कोण। अब हम पूरा त्रिभुज बनाते हैं बच्चे, पूरा त्रिभुज बना दिया। अब आप देखो, अब हम इसमें दो त्रिभुज अगर बाहर से निकालें तो एक निकलेगा त्रिभुज ए डी सी, और दूसरा त्रिभुज बच्चे क्या आएगा, ए बी और सी। अब देखो इस वाले में ये कोण अल्फा, ये कोण बीटा हो गया, इस वाले में ये कोण अल्फा और ये बीटा हो गया। अब आप देख सकते हैं कि अभी हमने पढ़ा था फर्स्ट फिर में कि एंगल एंगल प्रॉपर्टी, कि किसी दो त्रिभुजों के दो कोण अगर बराबर हैं तो वो त्रिभुज कैसे होंगे, समरूप होंगे। देखो बच्चे ये देखो, सॉरी बिल्कुल सही दिखाई दे रहा, हाँ देखो बच्चों क्या करते हैं इसमें कि ये अल्फ़ा है तो ये अल्फ़ा है, ये बीटा है तो ये बीटा है, इसका मतलब ये दोनों त्रिभुज triangle A D C similar triangle A B C, ये दोनों त्रिभुज समरूप हो गए, बिल्कुल समरूप हो गए। अब देखते हैं इसमें थोड़ा डिटेल में। देखो अगर कोई त्रिभुज है, त्रिभुज ए बी सी, ये आपका दिया गया है ए बी सी, सॉरी वहाँ दिखाई नहीं देगा, इधर से बनाते हैं, ये लिखा, ये ये त्रिभुज आपका दिया गया है ए बी सी, और किसी भी त्रिभुज में माना कि एक भुजा के समांतर दूसरी भुजा खींची गई और ये दो अन्य भुजाओं को डी और ई पर काटती है, तो हमने क्या पढ़ा कि ये कोण आपस में इक्वल होंगे और त्रिभुज कौन सा, triangle A D E, A D E similar triangle A B C, A B C, ये कैसे होंगे आपस में, समरूप होंगे। अगर समरूप होंगे तो अभी हमने प्रॉपर्टी पढ़ा फर्स्ट से कि A D upon A B is equal to क्या हो जाएगा, ए ई अपॉन ए सी बच्चे, ए ई अपॉन ए सी, और दूसरा हो जाएगा बच्चे D E upon B C. ठीक है, इस प्रॉपर्टी को आप ध्यान रखना और ये प्रॉपर्टी आपकी सबसे ज़्यादा लगेगी। तो आज इसी पे बेस्ड क्वेश्चन होंगे, लेकिन थोड़ा डिटेल में समझते हैं इसको। और अगर हम इसको समझने की कोशिश करें बच्चे तो देखो क्या ये संख्या इस तरह लिखी है, इसको हम पलट नहीं सकते? बिल्कुल पलट सक पलट सकते हैं। अगर हम इसको पलटेंगे तो ये आ जाएगा A B upon A D, sorry A D और इक्वल टू बच्चे हो जाएगा ए सी अपॉन ए। अब हम दोनों तरफ किसी भी संख्या को माइनस कर सकते हैं, तो हम दोनों तरफ क्या करेंगे, माइनस वन, इसमें भी माइनस वन कर दिया, इसमें भी माइनस वन कर दिया। तो बच्चे अगर माइनस वन करेंगे तो ये आ जाएगा आपका A B minus A D upon A D बराबर A C minus A E upon A.
अब देखो बच्चे, ए डी में से ए बी में से ए डी आप माइनस करोगे तो ए बी यहाँ से यहाँ तक है, इसमें आपने ए डी माइनस कर दिया, ए डी माइनस कर दिया मतलब ये माइनस कर दिया, तो बचा क्या बच्चे, बी डी। क्या बचा, B D upon A D is equal to, ऐसे ही इसमें क्या बचेगा, ए सी में से ए ई माइनस कर दोगे तो क्या आ जाएगा, C E, C E upon A. तो आपका एक रिजल्ट निकल कर ये आ गया। तो इन रिजल्ट के आधार पर ही आप करेंगे। तो बच्चे क्या आया, अगर हम इसको शॉर्ट में समझने की कोशिश करें, अगर इसको और पलट दें तो ये आ जाएगा बच्चे A D upon B D is equal to A E upon C. हम एक शॉर्ट तरीके से इसको समझाते हैं। अगर ये त्रिभुज समरूप है, अगर ये त्रिभुज समरूप है, पैरेलल लाइन है, तो समरूप होंगे ही होंगे। होंगे तो क्या आ जाएगा, ए डी अपॉन क्या करेंगे, A B equal A E upon A C, ठीक है। और क्या हो जाएगा, equal D E upon B C. एक तो प्रॉपर्टी ये ध्यान रखेंगे। दूसरी प्रॉपर्टी जो अभी निकाली थी, A B sorry A A D upon B D, A D upon B D equal to क्या पढ़ा था, ए ई अपॉन में सी ई, ठीक है बच्चे। ये ये दो प्रॉपर्टी आप ध्यान रखना और इसी पर बेस्ड आज क्वेश्चन कराते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये कह रहा है कि किसी त्रिभुज ए बी सी में, बना लिया बच्चा त्रिभुज, ये लो एक त्रिभुज ए बी सी में, किसी त्रिभुज ए बी सी में डी ई समांतर बी सी, आपसे कह रहा है कि D E parallel B C, ये डी ई खींच लिया इसके समांतर, और जैसे ही समांतर खींचा हमें पता, पता चल गया ये छोटू वाला त्रिभुज और बड़ा वाला त्रिभुज कैसा हो जाएगा, अपने आप समरूप हो जाएगा। अब आपसे कह रहा है कि यदि ए डी बराबर आपको दिया गया है, ए डी है तीन दशमलव छः, यही लिखते हैं ए डी है तीन दशमलव छः दी गई आपकी ए डी। इसके बाद क्या दिया गया है, ए बी दस है, ये पूरी आपको दस से दी गई है। कह रहा है ए ई चार दशमलव पाँच है, ये फोर पॉइंट फाइव है। क्या पूछा गया, ई सी बताइए, ये बताइए, ये बताइए, ये वाला फाइंड करना, ठीक है बच्चे। तो देखो बड़ा सरल है, अभी हमने प्रॉपर्टी पढ़ी थी। अब देखो हमें निकालना क्या है, ई सी, यानी छोटे छोटे में रेशियो पता होना चाहिए। तो छोटे में रेशियो क्या पढ़ा था हमने, ए डी खंडसा तरीके से, A D upon B D, A D upon B D क्या हो जाएगा बच्चे, ए ई और अपॉन में सी ई। अभी तो पढ़ा था, अब वैल्यू रख देंगे तो देखो बच्चों अगर ये यहाँ से यहाँ तक दस है और ये तीन पॉइंट छः है तो बची वाली क्या हो जाएगी, पॉइंट चार कर लेंगे तो आ जाएगा चार और ये आ जाएगा सिक्स, ठीक है, सिक्स पॉइंट फोर, तो ये आ जाएगा three point six. B D का मान कितना है सिक्स पॉइंट फोर और ए ई का मान कितना है फोर पॉइंट फाइव और इसका मान मान लो एक्स, एक्स है। इसको सॉल्व करते हैं तो बारह, हाँ नौ से काट नौ चौको छत्तीस और नौ पन्ना पैंतालीस, ठीक है, चार से काट देंगे, चार एकम चार दो चौबीस, चार छंग चौबीस और सोलह पाँच अस्सी, अस्सी और एक अंक बाद पॉइंट लगाएंगे तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा बच्चे, एट आ गया होगा आपको समझ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, चार पांच क्वेश्चन इस पे आधारित करते हैं जिससे आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। क्वेश्चन नंबर टू ये रहा आपकी स्क्रीन पर, पहले वीडियो को पॉज करें इसके बाद सॉल्व करें। आपको कह रहा है त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में, ये लो बच्चे त्रिभुज बन गया ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी में D E parallel B C, यही इसमें दिया गया D E parallel B C, A तो लोड डी और ये बना लिया ई। आपसे कह रहा है कि डी ए डी दो दशमलव चार है, ए डी है दो दशमलव चार, ए ई है तीन दशमलव दो, ए ई है तीन पॉइंट दो। इसके बाद कह रहा है ई सी है चार दशमलव आठ, ई सी है फोर पॉइंट एट। क्या कह रहा है, ए बी फाइंड करो, ए बी फाइंड करो। अच्छा बच्चे बड़ा सरल है, देखो ए बी फाइंड करना है तो अब हम किस में रेशियो निकालेंगे, बड़े में, छोटे का बड़े त्रिभुज से, छोटू त्रिभुज का बड़े त्रिभुज से। तो क्या आ जाएगा, छोटू कौन सी लिखेंगे प्रॉपर्टी, अभी लिखी था आपने ए डी और पूरी लिख ली हमने ए बी। क्यों, अगर आपको पैरेलल दिया गया तो आपको समरूप की आवश्यकता ही नहीं है। थेल्स को खुद कह रहे हैं कि ये समरूप होगा ही होगा। इधर क्या हो जाएगा, ए ई, ए ई अपॉन में क्या आ जाएगा, A C, A C value put कर दे। ए डी, ए डी के वैल्यू कितनी है two point five, A B तो आपको फाइंड करने हैं, ए ई आपका है थ्री पॉइंट दो और ए सी अगर निकालोगे तो इन दोनों को ऐड करोगे आठ दो दस और चार तीन सात एक आठ, ठीक है, पॉइंट से ये पॉइंट कैंसिल हो जाएगा। अब देखो आठ चौको बत्तीस और चार छंग चौबीस, मतलब A B is equal to आपका आ जाएगा छः, क्या आ जाएगा छः। ये था second question number. Next question देखते हैं, दो चार क्वेश्चन इस पे आधारित कराते हैं जिससे आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो क्वेश्चन नंबर आपका रहा थ्री, क्वेश्चन नंबर ये रहा थ्री। देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में कह रहा है वही त्रिभुज ए बी सी, लो बच्चे ये बन गया त्रिभुज ए बी सी, ये बन गया ए बी और सी, और ये आपका है डी ई, और आपको दिया गया है B C parallel D E, D E first second third. अच्छा जी, अब वो कह रहा है ए डी चार है, ए डी चार है, डी बी सात है, डी बी सात है। इसके बाद कह रहा है ए सी छः पॉइंट छः है, ए सी दे दिया आपका सिक्स पॉइंट सिक्स, तो आपको क्या ज्ञात करना है, ए ई निकालना है, ए ई निकालना है। अब देखो, अब आप दूर से देखो कौन सी प्रॉपर्टी लगाएंगे, छोटी वाली प्रॉपर्टी, छोटे का बड़े से रेशियो दिया गया। देखो जो फाइंड करना है पहले आपको वही देखना है कि कौन सा, अ, रूल लगाएं। तो छोटे का बड़े से, यानी आप लिखेंगे इसको A E upon A C, A E upon A C. इधर क्या हो जाएगा बच्चे, ए ई लिया तो ए डी और इधर आपने ए सी पूरा लिया तो ये हो जाएगा ए बी। वैल्यू रखते हैं तो वैल्यू रखेंगे A E upon A C, A C की वैल्यू दी गई है six point six, A D, A D की वैल्यू दी गई है चार और ये आ जाएगा सात चार ग्यारह, ग्यारह से काट देंगे, ग्यारह छक्का छाछठ और छः चौको चौबीस, ए ई आ जाएगा चौबीस और एक अंक बाद पॉइंट लगा देंगे तो कितना आ जाएगा आपका टू पॉइंट फोर। हाँ, आपको अवश्य अब समझ में आ गया होगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री। देखो अब क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे। फोर देखेंगे, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है। ये कह रहा है कि किसी त्रिभुज ए बी सी में, वही ए बी सी में, ये कह रहा है आपका ये डी है और ये है, और कह रहा है कि D E parallel to B C और साइड आपको दी गई है आपकी बार A B is equal to A D is equal to X, ये एक्स है, और D B is equal to X minus two, this is X minus two, three है A E is equal to X plus two, A E is equal to X plus two, और फोर्थ आपका कह रहा है ई सी का मान ज्ञात कीजिए, तो ई सी है एक्स माइनस वन आपको दिया गया है, तो find the value of X, X का मान क्या होगा। बड़े आराम से देखते हैं, बड़े आराम से देखते हैं। देखो अब देखो चारों साइड्स दी गई हैं, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है और ये इसके पैरेलल है, this is parallel lines, if these are parallel lines so the triangle is are similar, ठीक है। अगर ये सिमिलर है तो हम लिख देंगे A D upon D B, यानी सीधा सीधा लिखते हैं X upon B D X minus two is equal to A E, यानी एक्स प्लस टू अपॉन में E C E X minus one. इसको सॉल्व करते हैं। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे बच्चे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और इधर जाएगा, ये लिखा है A plus B A minus B X square minus चार, स्क्वायर से स्क्वायर कट गया, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, एक्स is equal to आपका कितना आ गया फोर। तो आंसर क्या होगा आपका फोर। तो एक और इसी तरीके प्रकार से क्वेश्चन कराते हैं, इसके बाद फिर आगे बताते हैं।
हाँ, तो क्वेश्चन ये कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, ओ क्वेश्चन नंबर जो भी है उसको देख लें आप। और ये क्वेश्चन है, ये, ये है ए बी सी, थोड़ा अच्छा बनाते हैं, ए बी सी डी ई, और ये आपका हो जाएगा सिमिलर। अब आपसे कह रहा है कि A D is equal to four, A D is equal to फिर four, D B is equal to x minus four, A E is equal to eight, और आपसे कह रहा है E C is equal to three x minus उन्नीस। क्या करना है, तो find the value of x, x का मान निकालना है, एक्स की वैल्यू क्या होगी। ऑप्शन आपके दिए गए एट, ऑप्शन है आपका नाइन, ऑप्शन है आपका टेन और ऑप्शन है आपका इलेवन। फोर्थ ऑप्शन है आपका इलेवन। तो बच्चों ये आपका है होमवर्क, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर इसका आंसर करें, इससे ही समझ में आएगा कि आपको ज़रूर समझ में आ रहा है। ठीक है, तो ये आपका होमवर्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दिया गया है, कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी एंड त्रिभुज डी ई एफ, खुद कह रहा है कि एक त्रिभुज ए बी सी है और दूसरा त्रिभुज है D E F, D E F, और वो खुद कह रहा है कि ट्रायंग त्रिभुज A B C similar triangle D E F, वो कह रहा है समरूप है, समरूप है। त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज डी ई एफ का परिमिति पच्चीस, अच्छा त्रिभुज ए बी सी का जो परिमित है, परिमित मीन्स परिमाप, आपको दिया गया बच्चे पच्चीस सेंटीमीटर और पंद्रह सेंटीमीटर, किसका, त्रिभुज डी ई एफ का। अब आपसे कह रहा है यदि B C is equal to nine है, B C is equal to nine है बच्चे, तो आपसे कह रहा है कि B C is equal to nine है, कौन सा क्वेश्चन है, अच्छा हाँ ठीक है, तो ई एफ ज्ञात करो। क्या ज्ञात करना बच्चे, ई एफ। देखो थोड़ा कन्फ्यूजन हो गया था क्वेश्चन कौन सा है, तो देखते हैं, बड़ा सुंदर सवाल है यार, परिमित है तो क्या हुआ, क्वेश्चन तो हम लगा लेंगे ना, आप लगा लोगे, ये हमें पूर्णतः विश्वास। देखो अब वो कह रहा है अगर ये समरूप है बच्चे, चलो हम ऐसे मानते हैं इसको भूल जाओ, ये क्वेश्चन ही नहीं है। अगर समरूप है तो भैया ये एक, एक के इक्वल हो जाएगा, एक दो इसको मान लिया, एक दो, और इसको भी मान लिया एक और दो, क्योंकि समरूपता में क्या होता है भुजाएँ। तो अगर हम निकालेंगे इसका ratio one upon two is equal to one upon two is equal to one upon two, क्यों समरूप खुद कह रहा है। तो अब यहाँ से देखना अच्छे, अगर ये रेशियो आ रहा है, अगर ये रेशियो आ रहा है, इनको हम आगे इधर दिखाई नहीं पड़ेगा, इधर से देखते हैं। ये अगर हम इनको तीनों को ऊपर ऐड करें, ठीक है, तो ऐड करेंगे one plus one plus one upon two plus two plus two, तो आ जाएगा three upon six one upon two. यानी अगर ये बराबर हैं, अगर ये समरूप हैं, तो इनकी जो भुजाओं का अनुपात होगा वही इनके परिमापों का अनुपात होगा। इससे ये तो समझ में आया, तीनों भुजाएं जोड़ ली, एक दो तीन, इसकी जोड़ ली बच्चे एक दो तीन, अनुपात क्या आया, इक्वल आया, क्योंकि इधर भी एक बटे था, इधर भी एक बटे था। तो इसी को बेस मानते हुए आराम से हल करते हैं। तो क्या हमने कहा कि अगर ये दोनों त्रिभुज, अगर ये दोनों त्रिभुज समरूप हैं, अगर क्यों खुद दे रखा उसने त्रिभुज समरूप है, तो क्या आ जाएगा परिमाप, यानी लिखेंगे यहीं पे लिखते हैं कि त्रिभुज ए बी सी का परिमाप बटे त्रिभुज पी डी ई एफ का परिमाप बराबर। अब यहाँ पे देखो भुजा आपको कौन सी दी गई, बी सी, इसमें बी सी दी गई है तो बी सी अपॉन, अब देखो यहाँ से बी सी लिया तो यहाँ से क्या लेंगे ई एफ, ई एफ, और बस आंसर रख देंगे बच्चे। ये पच्चीस बटे पंद्रह, ये आ जाएगा पच्चीस अपॉन पंद्रह, और ये बच्चे आ जाएगा आपका नाइन अपॉन एक्स। तीन पच्चीस, पाँच से काट देंगे, पाँच तिया पंद्रह, पचम पच्चीस, और ये आप सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा five x is equal to नौ तिया सत्ताईस, एक्स इज इक्वल टू सत्ताईस बटे पाँच, या इसी को कर देंगे सत्ताईस दूनी चौवन, four point sorry five point four, तो ये हो जाएगा आपका फाइव पॉइंट फोर। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, ऑप्शन नंबर आपका आ जाएगा बी। तो यहाँ तक आप समझ चुके होंगे। नेक्स्ट देखिए, ये आपको क्वेश्चन दिया गया कि किसी त्रिभुज एबीसी में, और ये मेंस का क्वेश्चन है, सीजीएल मेंस का बहुत मस्त क्वेश्चन है कि त्रिभुज एबीसी में ये कोण बी नब्बे अंश है और बी से एक परपेंडिकुलर डाला गया है डी एसी पर, तो ये तुम्हारा नब्बे अंश। अब आपसे कह रहा है कि इसमें कुछ रिलेशंस होते हैं और जिनसे डिक्टो क्वेश्चन बहुत मस्त क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहले उस रिलेशन को देखते हैं, फिर उस पर आधारित एक क्वेश्चन देखते हैं। तो देखते हैं बच्चे, ये तुम्हारा दिया गया है कि त्रिभुज का कहा गया कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है और समकोण बी से भुजा ए सी पर लंब डाला गया है, तो क्या रेशियो आएगा, क्या रिलेशंस आएगा भुजाओं में, उन रिलेशन को बताना है। तो देखना बच्चे, इसको भी हम क्या करेंगे, समरूपता पर ही आधारित हो जाएगा। कैसे बच्चे, इसको अगर मान लिया हमने थीटा, छोटे वाले में देखते हैं, छोटे वाले त्रिभुज में, छोटे मतलब इस वाले में, तो इस छोटे को इसको अलग से बना लें ये, ये वाला माना कि ये 90 डिग्री है, थोड़ा अच्छा नहीं बना, ये डी है और ये बी है और ये आपका सी है। तो देखो अगर ये थीटा है, ठीक है, और ये 90 अंश है, ये 90 अंश है, तो ये कौन सा कोण हो जाएगा, 90 माइनस थीटा, मतलब ये आ जाएगा 90 माइनस थीटा। अब देखना पूरा बच्चे, पूरा कोण जो है टोटल एंगल 90 डिग्री का है, तो ये 90 माइनस थीटा है, इसका मतलब ये छोटू वाला एंगल कितने का हो जाएगा, थीटा का। और अगर ये थीटा का है, अब आप देखो ये थीटा का है, ये कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का, 90 डिग्री का है ना। तो ऊपर वाले में देखेंगे ये 90 का, ये थीटा का, तो ये हो जाएगा आपका 90 माइनस थीटा। यानी क्या सीखा हमने, हमने ये सीखा कि अगर तो इसमें ये हो जाएगा कि ये दोनों त्रिभुज, त्रिभुज कौन सा, ए बी, छोटे छोटे वाले दोनों त्रिभुज समरूप हो जाएंगे और छोटे छोटे वाला प्रत्येक त्रिभुज बड़े वाले त्रिभुज के समरूप होगा। कैसे होगा, हमने अभी प्रॉपर्टी पढ़ी थी, अगर किन्हीं दो त्रिभुजों के कोई दो कोण बराबर हैं तो वो त्रिभुज कैसे होंगे, समरूप। देखते हैं बच्चे, पहले छोटे छोटे वाले देखते हैं। तो छोटा वाला हमने उठाया बी सी डी, अलग से बनाते हैं, ये लो हमने बना लिया, थोड़ा ये लो ये लो, ठीक है, थोड़ा अच्छा दिखाई नहीं पड़ रहा होगा वहाँ पे, तो चलो ये लो, ये आपका बन गया। ये मान लिया तुमने आपने थीटा, ये आपका डी है नब्बे अंश और ये आपका है नब्बे माइनस थीटा, ये आपका बी है, ये डी है और ये सी है। अब दूसरा त्रिभुज बनाएंगे, ये वाला, ये लो, ठीक है, इस तरह लो ये, और ये आपका आ जाएगा, ये माना कि डी है, ये ए है और ये आपका बी है। बच्चे ये कितना है थीटा, ये बच्चे कितना है 90 डिग्री और ऊपर वाला कितना है 90 माइनस थीटा। तो हमने क्या कहा था अभी, किन्हीं दो त्रिभुजों की दो कोण बराबर होने चाहिए। तो देखो ये थीटा तो ये थीटा, ये 90 माइनस थीटा, ये 90 माइनस थीटा, ये 90, ये 90, इसका मतलब ये दोनों त्रिभुज कैसे हो जाएंगे आपस में समरूप। अगर समरूप हो जाएंगे तो हम अगर लिखना चाहें इनको कैसे लिखेंगे, तो बच्चे इस वाले त्रिभुज को कुछ भी लिख लो आप, जैसे आपने ए बी डी लिख लिया, तो अब समरूपता लिखने के लिए थोड़ा कैसे करेंगे, अब देखो ए का कोण कौन है 90 माइनस थीटा, तो यहाँ 90 माइनस थीटा है कौन बच्चे, बी, तो पहले लिखा जाएगा triangle बी, तो बी। अब कौन सा आया आपका डी, डी को गलत हो गया थोड़ा, इसको थोड़ा सही लिखते हैं, यह आ जाएगा त्रिभुज A D B, A D B, इसको क्या लिखेंगे बच्चे, ए नब्बे माइनस थीटा, तो नब्बे माइनस थीटा कौन सा हो जाएगा बी भैया। इसके बाद यहाँ पर नब्बे वाला लिया गया, नब्बे वाला ये डी हो जाएगा। इसके बाद यहाँ सी, सी ले लिया गया थीटा, यहाँ पे बी लिया गया थीटा, तो सी हो जाएगा थीटा। ये त्रिभुज हो जाएंगे समरूप, बताओ बच्चे, हाँ हो जाएंगे। अगर हो जाएंगे तो देखो क्या रिलेशन आएगा, A D upon B D is equal to A D upon B D equal to, अब देखो इधर से बी बी डी लिख लेंगे इसे, बी डी अपॉन इसमें C D is equal to A B upon B C, पढ़ा अभी हम लोगों ने। तो देखो अगर हम इसको इन दोनों से एक रिलेशन निकलेगा, उन रिलेशन को देखते हैं तो बी डी का अगर बी डी में गुणा करेंगे बच्चे ये आ जाएगा बी डी का स्क्वायर और ये क्या आ जाएगा A D into C D, ठीक है, A D into C D. तो एक रिलेशन आपका ये आ जाएगा कि बी डी का स्क्वायर बराबर A D into C D, यानी बी डी अगर आपको निकालना है, ये बी डी निकालना है तो ये क्या आ जाएगा, इसका square A D A D into क्या हो जाएगा, सी डी हो जाएगा। तीन रिलेशन होते हैं, उन तीन रिलेशन को आप समझ गए, चुटकियों में क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। परंतु उन तीन रिलेशन को हम डिटेल से आपको इस वजह से समझा रहे हैं कि आप ये समझ लें कि कहाँ से ये आया। जब ये पता चल जाएगा कहाँ से आ जाएगा तो बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। तो एक रिलेशन बता दिया, दूसरा रिलेशन बताते हैं और फिर तीनों रिलेशन को एक साथ लिख देंगे, आप परेशान मत होना। अब देखो, अब हम क्या कर लेते हैं, ए डी बी, इसमें से छोटा त्रिभुज लेते हैं, त्रिभुज A D B, A D B. अब देखो अगर आपने ए डी बी लिया, ए डी बी, अब आपका क्या आ जाएगा, अब हम बड़े वाले त्रिभुज में समरूप हो जाएगा। तो समरूप करने के लिए ए नब्बे माइनस थीटा, यहाँ नब्बे माइनस थीटा ए ले लिया, इसके बाद डी नब्बे अंश वाला लिया तो नब्बे अंश बड़े वाले त्रिभुज में कौन सा हो जाएगा, बी, और बच गया कौन सा आ जाएगा, सी। इनमें देखेंगे क्या रिलेशन आएगा, A D upon A B, ऐसे बच्चे आ जाएगा बी डी अपॉन, अगर आपने बी डी लिखा तो वहाँ जाएगा सी बी, और इक्वल में तीसरा हो जाएगा ए बी अपॉन इधर से आ जाएगा ए सी, ठीक है, ये रिलेशन है। अब हम बराबर में कोई दो ही तो हल कर पाते हैं, तो हमने इसको हटा दिया, इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा A B square is equal to क्या आ जाएगा A D into A C. A B square, A B square मतलब दिस, ये क्या आया A D into A C, ठीक है। तो दूसरा रिलेशन आपका ये आ गया। बच्चे तीसरा रिलेशन देखते हैं, तीसरा रिलेशन देखते हैं। तीसरे रिलेशन के लिए अभी हमने त्रिभुज ये वाला लिया था, पहले छोटे छोटे त्रिभुज लिए, फिर ये छोटा, फिर बड़ा लिया, अब ये छोटा लेंगे, तो ये छोटा लेंगे, हमने लिख लिया। इसको कुछ भी ले सकते हो, बी डी सी, त्रिभुज बी डी सी। समरूपता के लिए अब आराम से लिखना। बी के लिए कौन सा कोण लिया तुमने, नब्बे माइनस थीटा, तो यहाँ पर नब्बे माइनस थीटा क्या है, ए। इसके बाद डी कौन लिया, नब्बे अंश, डी कौन सा यहाँ पर बी, और बच गया कौन सा आपका सी। इनमें रिलेशन देखना बच्चे क्या आ जाएगा, बी डी अपॉन में यहाँ लिखेंगे आप A B is equal to, यहाँ से आ जाएगा बी सी अपॉन में क्या लिख देंगे यहाँ से ए सी, और आपका एक रिलेशन आ जाएगा बी सी, अच्छा यहाँ से बी सी लिया तो ए सी बिल्कुल सही है। इधर, इधर लिख देंगे डी सी या सी डी एक ही बात है, और इधर क्या आ जाएगा बी सी, ठीक है, क्या आ जाएगा बी सी। अब देखो बच्चे हल करने के लिए तो दो ही हल कर पाते हैं, तो इनको आप सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा बी सी स्क्वायर बराबर क्या आ जाएगा ए सी इंटू डी सी। बहुत अच्छी रिलेशन है। बी सी स्क्वायर अगर निकालना है तो क्या आ जाएगा ए सी इंटू सी डी, ठीक है बच्चे। अब इन तीनों को समराइज करके एक जगह पे रख दें जिससे आप यूज करें और फटाफट क्वेश्चन का आंसर दें। तो तीनों को समराइज करके क्या हमने लिख-, लिखेंगे कि अगर बड़ा वाला सम-, त्रिभुज दो छोटे छोटे वाले त्रिभुज के भी समरूप होगा और दो छोटे छोटे वाले त्रिभुज आपस में भी समरूप होंगे। तो हमने तीन रिलेशन पढ़े। फर्स्ट रिलेशन क्या पढ़ा कि अगर हमें कहीं बी डी निकालना है तो बी डी स्क्वायर बराबर क्या आ जाएगा A D into C D. क्या आ जाएगा बच्चे A D into C D. अब आपको यह रट्टा की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो रटते रहते भूलते रहते। सेकंड कह रहा है कि अगर, अगर हमें बी डी निकाल लिया, अगर हमें क्या निकालना है, एक रिलेशन आया ए बी का square is equal to A B का square is equal to A D into A C, A D into A C, ठीक है। और तीसरा रिलेशन आपका आया B C square is equal to B C square is equal to C D into A C, C D into A C. देखो जब आप बी सी स्क्वायर निकालेंगे, बी सी स्क्वायर तो सी डी और फिर पूरी से भुजा, सी डी पूरी भुजा। जब ए बी आप निकालेंगे तो ए डी और पूरी भुजा। और ये तीन रिलेशन है, इन तीन रिलेशन पर आधारित सी जी एल 2017-18 सभी में क्वेश्चन पूछे गए। तो एक क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं और छोटे से क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो बहुत मस्त क्वेश्चन है, आपके सामने लिखा है। ये देखो <clears throat> दिया गया है कि एक त्रिभुज, एक त्रिभुज ये लिखा है A B C, A B C, ये तुम्हारा कितने डिग्री है 90 डिग्री, और इससे इस पर लंब डाल दिया गया है, ये तुम्हारा लंब डाल दिया गया है डी। अब आपसे कह रहा है ये 6 है, ये 8 है, और ठीक है, आपसे कह रहा है find the value of A D, A D का मान क्या होगा, बस ये कहा गया। तो दोनों लिखते हैं, अगर ए डी पूछा जाए और सी डी का मान क्या होगा तो दोनों को निकाल कर हम आपको बताते हैं। तो देखते हैं, बड़ा सुंदर सवाल है। अब देखो आप जानते हैं कि ये पाइथागोरस प्रमेय, अगर पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे क्योंकि समकोण त्रिभुज है तो ये 6 है, ये 8 है बच्चे, पूरी कितनी हो जाएगी 10 हो जाएगी। अब आपसे कह रहा है ए डी बताओ, ए डी अभी बच्चे हमने क्या पढ़ा था, बड़े मस्त, यही करने के लिए तो बहुत जल्दी से फार्मूला रटेंगे हम लोग। क्या आ जाएगा ए डी हमें निकालना है, तो हमने ए डी निकालना है, हमें ये दिया गया, तो हम क्या लिख देंगे बच्चे ए बी का स्क्वायर is equal to, यही तो आता था ए डी वाले में, क्या आता था, थोड़ा अच्छा लिख दे, ए बी का स्क्वायर इन बराबर A D into A C, A C रख देंगे मान। तो ए बी का स्क्वायर, ए बी कितना है 6 का स्क्वायर 36 आ जाएगा। ए डी पता नहीं कितनी है ए डी, और ए सी कितना है दस, तो ए डी निकालेंगे तो कितना आ जाएगा छत्तीस बटे दस मतलब थ्री पॉइंट सिक्स। आ गया आंसर, बड़े स्पीड में लगा लिया आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसी का इसी का क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है, सी डी की वैल्यू बताओ सर जी। तो सी डी की वैल्यू के लिए भैया सी डी चाहिए, तो हम क्या करेंगे अब की बार बी सी का स्क्वायर, यानी बी सी का square is equal to C D into A C. भैया बी सी कितना है आठ, आठ का वर्ग हो जाएगा चौंसठ, सी डी इंटू ए सी का हो जाएगा दस और सी डी आपका आ जाएगा छः पॉइंट चार। तो ये था आपका आंसर। तो आज के लिए यहीं तक। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें और हमें सपोर्ट करने की कोशिश करें। Thank you.